हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल vivek rana stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। और साथ में ही आप हमें हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। तो दोस्तों बात करूंगा best small cap debt free pharma penny stock. जी हाँ दोस्तों, स्टॉक का नाम आपने गैस कर लिया है, डॉक्टर morepenlab लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, आपको याद होगा ये debt free pharma penny stock आपको इस चैनल के माध्यम से लगातार अपडेट रिव्यू दिया जा रहा था कि आप स्टॉक को रडार में रख सकते हो, लॉन्ग टर्म में आपको एक अच्छी रिटर्न देके जा सकता है। और दोस्तों हमारे almost more than less than दो महीने के अंदर ये स्टॉक हमें पच्चीस से तीस परसेंट की रिटर्न दे रहा है। ये स्टॉक हमने आपको तीस रुपये के लेवल्स में सजेस्ट किया था और क्लियरली बोला था ये स्टॉक आराम से अपना जो फोर्टी थ्री का रजिस्टेंस है वो टेस्ट कर सकता है। अब दोस्तों क्वेश्चन आता है कि क्या ये स्टॉक सौ रुपये जा सकता है। दोस्तों यहाँ कंडीशन अप्लाई है, जैसे आपको याद होगा मेरे अगर आपने पुराने वीडियोस देखे होंगे तो मैंने बहुत क्लियर वर्डों में कहा है जब तक स्टॉक आपका फोर्टी थ्री और फोर्टी फाइव रुपीज़ के ऊपर क्लोज नहीं कर देता है ये स्टॉक कहीं ट्रैवल नहीं करने वाला। लेकिन दोस्तों इस स्टॉक में छोटी सी एक अच्छी खबर निकल के ये आ रही है कि इस बार मतलब इस बार के जो इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स है बहुत जल्द आउट होने वाले हैं। और दोस्तों जो लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स थे वो काफ़ी शानदार थे, मतलब आप बोल सकते हो कि कंपनी के जो लगातार क्वार्टर्स में जो परफॉर्मेंस है वो इंक्रीज़ हो रही है, अच्छी हो रही है। तो डेफिनेटली दोस्तों अगर कंपनी के जो अब इस क्वार्टर के रिजल्ट आने वाले हैं जो बहुत जल्द रिवील होने वाले हैं, अगर वो अच्छे आ जाते हैं तो मेरा पर्सनल व्यू है ये स्टॉक आपको बड़े टारगेट दिखा सकता है। लेकिन दोस्तों कभी भी ब्लाइंडली फॉलो मत करना। मैं हमेशा कहता हूँ कि प्राइस ही सब कुछ है। अगर प्राइस आपको कह रहा है कि स्टॉक को आपको बाय करना तो बाय करो, अगर नहीं कह रहा तो इग्नोर करो। बीस, आ, जब स्टॉक तीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था तो प्राइस मुझे बोल रहा था चिल्ला चिल्ला के, विवेक ये ऊपर जाएगा, विवेक ये ऊपर जाएगा। मैंने बहुत लोगों को रिकमेंड सजेस्ट किया कमेंट के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से कि स्टॉक को आप देखो देखो ये ऊपर जाएगा। बहुत लोगों ने मेरे ख्याल से स्टॉक को होल्ड करा हुआ है और बहुत लोगों ने प्रॉफिट बुक कर लिया है। अब मैं आपसे बोलूँगा कि अब, अब आपको यहाँ पर थोड़ा गेम खेलना दिमाग से। मैंने आपको बहुत क्लियर वर्डों में कहा था स्टॉक आपका फोर्टी फाइव, फोर्टी फोर के रेंज में जाएगा, वहाँ से नीचे गिर सकता है। अब आपको करना क्या है, आप यहाँ पर अपना सेवेंटी सेवेंटी परसेंट के आसपास माल बेच सकते हो या फिफ्टी परसेंट के आसपास बेच सकते हो और तीस परसेंट कैरी कर सकते हो बड़े टारगेट के लिए, बड़े पिक्चर के लिए। ठीक है, मैं क्यों कह रहा हूँ कि आप बड़े टारगेट के लिए वेट कर सकते हो, उसके लिए आपको वीडियो थोड़ा अंत तक देखना पड़ेगा। और भाई आपके लिए ऐसे वीडियो बनाता हूँ तो लाइक तो दबा दिया करो यार, शेयर कर दो फेसबुक में, शेयर करोगे तो डेफिनेटली भैया मैं रिवील करूंगा कि पीछे का सेटअप क्या था, बिहाइंड द सीन्स क्या स्ट्रेटजी अप्लाई करके मैंने स्टॉक को बाय किया था। और दोस्तों बता देना चाहता हूँ, सौ रुपये से गिरकर स्टॉक दो रुपये गया था, दो रुपये से स्टॉक का बॉटम आउट हो गया, ऑलमोस्ट अभी फोर्टी थ्री रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा हूँ। आज स्टॉक आपका सोलह परसेंट के आसपास अब था। दोस्तों बहुत लोग बोलेंगे सर दो रुपये के आसपास गया तब रिकमेंड क्यों नहीं किया। दोस्तों दो रुपये के आसपास ये दो हज़ार तेरह, दो हज़ार चौदह के आसपास गया था, ठीक है। और उस समय मैं स्टॉक मार्केट में कुछ नहीं करता था, ठीक है। मुझे स्टॉक मार्केट क्या होती है ये भी नहीं पता था। तो डेफिनेटली दोस्तों अब अब तुम्हारे भाई इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जो भी अच्छे स्टॉक्स होंगे आपको रिकमेंड सजेस्ट करूंगा, डेफिनेटली आपको रिटर्न मिलेगी अगर आप proper money management, risk management और मेरे जो टारगेट होते हैं और मेरे जो स्टॉप लॉस होते हैं और जो मेरे एंट्री प्राइस होते हैं, इन तीनों को ध्यान से सुन लोगे तो डेफिनेटली भैया पैसा बनेगा, ये तो मैं आपको बोल रहा हूँ। अगर नहीं सुनोगे, ठीक है, जिस प्राइस में मैंने आपको बोला उससे ऊपर लोगे तो डेफिनेटली नुकसान हो सकता है। तो मैं आप लेके चलता हूँ आपको स्टॉक के अभी चार्ट में आज का कैसा कामकाज है और शेयर करूँगा मेरा लेटेस्ट व्यू, चार्ट व्यू की भैया स्टॉक में आपको क्या करना है और मैं क्यों कह रहा हूँ कि स्टॉक सौ रुपये के टारगेट आपको दिखा सकता है, ठीक है। यहाँ पर आपको दोस्तों दो पहलू को ध्यान रखना है, इसलिए दोनों पहलू सुन के चले जाना, ठीक है। और हमेशा हमेशा बोलता हूँ ब्लाइंडली फॉलो मत करना, ठीक है। हमेशा हमेशा आप खुद अपनी रिसर्च भी ऐड किया करो किसी भी स्टॉक को बाय करने से पहले। तो स्टार्ट करते हैं एनालिसिस भाई। दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में मैंने चार्ट खोला हुआ morepenlab का, ऑलमोस्ट 43 और 45 के आसपास कल स्टॉक ने हाई लगाया था, आज ऑलमोस्ट 44.50 के आसपास वहाँ से गिर चुका है, 16% के आसपास अप था। और दोस्तों बहुत से लोग कहते हैं सर आप बहुत पकाते बहुत हो, आप पॉइंट टू पॉइंट बात क्या करो। दोस्तों देखो पॉइंट टू पॉइंट बात करता हूँ इसलिए आप देख रहे हो। मैं देखो दोस्तों बताऊँ क्या है, दिल से बात करता हूँ, जो बातें अच्छी लगती है मैं शेयर कर देता हूँ। तो कभी कभार क्या होता है थोड़ा फंबलनेस हो जाता है, ठीक है। कोई स्क्रिप्टेड वीडियो नहीं होता कि भैया मैंने स्क्रिप्ट बना ली और मैंने बोल दिया, नहीं, जो मुझे आता है मैं वो जेन्युइन तरीके से शेयर करने का प्रयास करता हूँ, ठीक है। अनएडिट वीडियो होता है, रॉ आता है, एकदम अपलोड कर देता हूँ। इसलिए बोल रहा हूँ भाई आपको अच्छा लगेगा। अगर आपको अच्छे ऐसे वीडियो अच्छे नहीं लगते तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो। डेफिनेटली अगली बार से मैं एडिट एडिट वीडियो आपके साथ शेयर किया करूँगा, जो बीच में फंबल वर्ड होते हैं उनको मैं काट दिया करूँगा। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं स्टॉक का जो चार्ट है हमें बहुत बेहतरीन लग रहा है, लेकिन दोस्तों अब ध्यान देने वाली बात स्टॉक में ये है दोस्तों, सौ रुपये से गिरकर स्टॉक नीचे आ रहा है, लेकिन दोस्तों ध्यान दोगे ये स्टॉक के रजिस्टेंस एरिया है कुछ, ये लगातार दो बार यहाँ पर रेजिस्टेंस टेस्ट करके नीचे गिरा है। मैं किस रेजिस्टेंस की बात कर रहा हूँ आपको क्लियर अभी चार्ट में लेके चलता हूँ, वहाँ पर आपको समझ आएगा, तो एक बार देख लो। दोस्तों आ, दोस्तों चार्ट शेयर करने से पहले morepenlab का ये debt free penny stock का जो फार्मा का है शेयर करने से पहले एक बार होल्डिंग देख लो मेरी, भाई मैंने कितने स्टॉक में बाय किया है। मैंने एवरेज कॉस्ट मेरी थी बत्तीस रुपये के आसपास, अभी प्राइस चला है फोर्टी थ्री के आसपास और नेट चेंज आ रहा है हमें थर्टी थ्री परसेंट के आसपास की रिटर्न आ रही है। लास्ट दो महीने तीन महीने में हमने स्टॉक को होल्ड करके बैठे हुए हैं और स्टॉक आपका हमारे तीस रुपये के के आसपास भी आया था, ठीक है। और मैंने वहाँ खुद स्टॉक थोड़ा बहुत स्टॉक को एवरेज आउट किया था, तब भी मेरी जो एवरेज कॉस्ट थी काफ़ी हाई थी, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा एक अच्छे एंट्री का वेट करता हूँ, ठीक है। और मैंने ज़्यादातर देखा है जब मैं आपको स्टॉक रिकमेंड करता हूँ मैं उसके बाद ही स्टॉक को बाय करता हूँ, ये मैंने नोटिस किया है, ठीक है। पता नहीं क्या होता पर हाँ मेरी हमेशा एंट्री लेट होती है, ठीक है। आप बोल सकते हो थोड़ा मैं लेज़ी हूँ इस वजह से हो सकता है, ठीक है। तो अब बात करते हैं, आपको चार्ट दिखाता हूँ स्टॉक का। चार्ट के लिए पहले भाई शेयर कर देना, चार्ट मैंने बहुत बेहतरीन तरीके से डिजाइन किया आपके लिए। दोस्तों देख सकते हो पहले मैंने वीकली चार्ट खोला हुआ है, ऑल टाइम चार्ट खोला हुआ है। दोस्तों ध्यान से देखना, थोड़ा समझने का प्रयास करना, पहले भी समझाया है अभी भी समझा रहा हूँ। बहुत सारे बिगिनर स्टॉक मार्केट में आते हैं उनको ये समझ नहीं आता, तो मैं उनको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। दोस्तों देखिए, ये हाई बनाया, ये हाई बनाया, ये हाई बनाया। मैंने सिंपल क्या करा, मैंने दो ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करा है, इन आपस में मिलाया इन दोनों को, और मिलाने के बाद दोस्तों देख सकते हो सेम रजिस्टेंस लेके स्टॉक नीचे गिर गया है। और दोस्तों अब आप ध्यान दोगे कि ये जो ट्रेंड लाइन है ये यहाँ तक जा रही है, कहाँ तक जा रही है, यहाँ तक जा रही है। तो डेफिनेटली दोस्तों अगर इस बार भी सेम कहानी होती है जैसे लगातार दो बार हुआ है, तो भाई एक बार स्टॉक से हल्के हो जाना, इसलिए मैं कह रहा हूँ एक बार हल्के हो जाना। अगर सेम ये ऐसा केस आपका बनता है तो भाई स्टॉक से एक बार हल्के हो जाना, और जब भी ये केस बनेगा ना इस चैनल में मैं आपको अपडेट कर दूंगा, ये तो गारंटी है। इसलिए भैया चैनल को फॉलो करते रहना। मैं आपको या तो ट्विटर के माध्यम से कर दूंगा, इंस्टाग्राम के माध्यम से कर दूंगा, या टेलीग्राम के माध्यम से कर दूंगा कि भाई ये रजिस्ट्रेशन बन रहा है, यहाँ प्रॉफिट बुकिंग कर लो, ठीक है। अगर ये रजिस्ट्रेशन लेता है, और मुझे तो पर्सनल लगता है इस बार ये ब्रेक कर सकता है, और हड़बड़ी मत करो। बहुत सारे लोग मुझे कह रहे हैं सर इसने ना 44 के ऊपर क्लोज कर दिया, अभी क्लोज नहीं करा है, उसको टेस्ट किया है, टेस्ट के नीचे आ रहा है जैसे मैंने बोला था। अभी आपको वेट करना है कल का, कल एक दो दिन होता क्या है स्टॉक में। अगर एक दो दिन के अंदर स्टॉक इस, इसको भी तोड़ देता है फोर्टी एट रुपीज़ को, तो डेफिनेटली स्टॉक में बड़ा मूवमेंट देखने को मिलेगा। और आपको हड़बड़ी और जल्दीबाजी नहीं करनी है, आपको मौका मिलेगा कि स्टॉक दोबारा ऊपर जाने के बाद, ठीक है, नीचे गिरेगा, तब आपको नीचे गिरने के में अपॉर्चुनिटी निकालनी है, ठीक है। वैसे मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ कि अभी आप बाय करो, जब बाय करना था तो आपको दिया था, अभी तो हम प्रॉफिट बुकिंग करने के लायक में खड़े हैं, लेकिन अभी भी स्टॉक मुझे पसंद आ रहा है। क्यों पसंद आ रहा है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने डेली चार्ट खोला हुआ है, ठीक है, दो लाइनें मैंने फ्लॉट कर रखी है, ध्यान देना। मैंने आप, आपको बोला था ये रजिस्ट्रेशन एरिया जब तक ये इसके ऊपर क्लोजिंग करता है तब तक हम दोबारा से फ्रेश एंट्री नहीं करेंगे। मतलब ये आप देख सकते हो आज इंटरडे में स्टॉक ने सेम रजिस्ट्रेशन लेके नीचे गिर चुका है, ऑलमोस्ट गिरा है, मैं इसको गिरना ही बोलूँगा, ठीक है। अगर होता साला आज ये इसके ऊपर ही क्लोज कर देता, ट्वेंटी परसेंट का सर्किट में क्लोज कर देता, लेकिन नहीं किया, ठीक है। अगर आज, आज की आप इंटरडे वॉल्यूम देखोगे साढ़े चार पाँच करोड़ के आसपास का वॉल्यूम आया है, और कितने लोग क्वांटिटी घर ले गए, मात्र बीस परसेंट लोग घर ले गए, एक करोड़ क्वांटिटी लोग घर लेके गए, और ये एक करोड़ मेरे ख्याल से रिटेल ही हो सकता है मैक्सिमम, मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। और तो दोस्तों अगर होना होता तो ये जो डिलीवरी परसेंटेज है कम से कम फोर्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट होता, अगर ये रियल ब्रेकआउट होता। बात को समझो, मैं दोनों पहलू की बात कर रहा हूँ तो समझो। तो दोस्तों हमें अब करना क्या है, हमें बहुत सेफ गेम खेलना है। पहले उनकी बात करता हूँ भाई जिन्होंने स्टॉक को अब नीचे के लेवल में बाय किया है, एक बार प्रॉफिट बुकिंग कर लेना स्टॉक अगर नीचे गिरता है, और अगर आपने तीस रुपये बत्तीस रुपये के आसपास बाय किया है तो हमारा जो अब स्टॉप लॉस होगा वो होगा छत्तीस रुपये के नीचे क्लोजिंग बेसिस में। क्या बोला मैंने, छत्तीस रुपये के नीचे क्लोजिंग बेसिस में। जी हाँ, स्टॉप लॉस ट्रेल करेंगे छत्तीस रुपये के नीचे क्लोजिंग बेसिस में। मेरी खुद की एवरेज को बत्तीस रुपये तैंतीस रुपये है, तो छत्तीस रुपये के नीचे मेरा क्लोजिंग बेसिस में बेसिस में स्टॉप लॉस रहेगा। तीन रुपये का प्रॉफिट है, बहुत है, ठीक है, क्योंकि हमने तो लॉन्ग टर्म के लिए करा था, बहुत है। अगर बात करते कि ये अब स्टॉक में क्या होगा, दोस्तों देखिए ये यू पैटर्न बन रहा है, आपको दिख रहा है। अब आपको अगर फ्रेश एंट्री करनी है तो दोस्तों आप फ्रेश एंट्री कब करोगे, जब ये स्टॉक इसके ऊपर क्लोज कर देगा। किसके ऊपर, यार ये क्या हो रहा है बार बार, जब इसके ऊपर क्लोज कर देगा, ये जो रेजिस्टेंस एरिया है 44 का, जब ये क्लोज इसके ऊपर एक अच्छी खासी हरी कैंडल क्लोज कर देगा वॉल्यूम के साथ, और क्लोज करने के बाद, क्लोज करने के बाद सुन लो, क्लोज करने के बाद ये स्टॉक दोबारा से रिटेस्ट करेगा इस प्राइस को, तब आप स्टॉक को बाय करोगे। जब तक ये रिटेस्ट नहीं करेगा आपको बाय नहीं करना। मैंने क्या बोला, जब तक रिटेस्ट नहीं करेगा। मैंने आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस की क्लास दी थी संडे को, आपको याद है, बहुत लोगों ने ली होगी, जिन्होंने ली उन्होंने मिस कर दिया है। उसमें मैंने बताया था कि सपोर्ट रेजिस्टेंस का कैसे काम किया जाता है, ठीक है। और इस संडे को भी एक क्लास होने वाली है सपोर्ट रेजिस्टेंस में इंटरडे में कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं, कैसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको सीखना है उस, उस क्लास को तो वीडियो को शेयर कर दो फेसबुक में और इंस्टाग्राम में हाई कर दो, डेफिनेटली वो क्लास का लिंक दे दूंगा। जो व्यक्ति शेयर करेगा जेन्युइन तरीके से उन्हीं को वो क्लास का लिंक मिलेगा और किसी को नहीं मिलेगा। मान लीजिए ये सपोर्ट रजिस्टेंस आपके सामने मैंने ड्रॉ कर रखे, मान लीजिए ये रेजिस्टेंस एरिया है, स्टॉक ने ऊपर गया, टेस्ट किया, नीचे गिर गया, सपोर्ट लिया, ऊपर गया, नीचे गया। अब थर्ड टाइम स्टॉक ने तोड़ दिया, इसको तोड़ दिया, इसके ऊपर क्लोज भी कर दिया। अब आपको करना क्या है, आप यहाँ के स्टॉक को बाय नहीं करोगे, आप क्या करोगे, जब स्टॉक नीचे गिरेगा यहाँ स्टॉक को बाय करोगे, टेस्ट करने स्टॉक को डेफिनेटली आएगा इस प्राइस में, सेम प्राइस में, तब आपको बाय करना। ये बाय करने के बाद ऊपर जाएगा फिर। तो हमें अपॉर्चुनिटी का वेट करना है और अच्छे एंट्री का वेट करना है। तो मैंने आपको बता दिया आपको कब ये यू पैटर्न सक्सेसफुल होगा, जब ये स्टॉक इसके ऊपर सक्सेसफुली ट्रेड करेगा, क्लोज कर देगा, और क्लोज करने के बाद जब रिटेस्ट करने आएगा तो वहाँ से एक बाउंस देखने को मिलेगा। आपको याद होगा आ, हमारा जो लास्ट सेशन था संडे का, उसमें सपोर्ट रजिस्टेंस में मैंने आपको एक वो बताया था सिप्ला का एग्जांपल। सिप्ला का एग्जांपल देख लेना मंथली चार्ट में सेम यही पैटर्न बना है, यू पैटर्न आपको दिख जाएगा। स्टॉक ने रिटेस्ट करने नीचे आया था, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि मैं आपको दिखलाऊँ तो भाई नीचे इस वीडियो को शेयर कर देना। संडे वाला का जो क्लास का लिंक होगा सपोर्ट रजिस्टेंस का, मैं आपको लिंक कर दूंगा, साथ में लिख भी देना कि हमें सपोर्ट रजिस्टेंस का क्लास वाले का वो दे दो लिंक, क्योंकि मैंने अभी तक चार क्लास कर दिए, चार क्लास में अलग अलग चीज़ें बतलाई है मैंने। तो भैया क्लास का वाइज है ना, जो व्यक्ति शेयर करेगा उन्हीं को मिलेगा, अदरवाइज जो शेयर नहीं करेंगे उनको कुछ नहीं मिलने वाला, ठीक है भाई। तो भाई मैं डेफिनेटली आपको बता रहा हूँ, स्टॉक काफ़ी मुझे पसंद आ रहा है, जो चीज़ें बताई है, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें मैंने बतला दी है, तो आप प्लीज़ एक बार वीडियो रिवाइंड करके देख लेना जिनको समझ नहीं आया है। मैंने आपको बता दिया स्टॉक सौ रुपये जा सकता है, लेकिन कंडीशन अप्लाई जब तक इसके ऊपर क्लोज नहीं करेगा, ठीक है। अगर क्लोज कर देता है तो डेफिनेटली बड़े टारगेट दिखा सकता है सौ रुपये के भी। तो डेफिनेटली दोस्तों स्टॉक का राय में रख सकते हो। आशा करता हूँ आपको समझ आएगा जो समझाना चाहता हूँ, तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को शेयर कर देना। चलो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।